इसको तो रास्ता देना चाहिए भाई बट फिर भी जाम में भाई एक एक नहीं दो दो आधा रास्ता तो यह बस ही ले ले ता भाई तो बताओ यार मतलब यह सब जाहिल लोग होते भाई जो एसे खड़ा कर देना पलस ते ले ला है देख रहा है इसको क्योंकि हम लोग 20 और 30-30 पापी करें तरीके से ओवर्टेक करने तो जान प्यारा है तो अब लोग नहीं करेंगे यह भगवाण जी का है बाई मंदिर जैसिर राम भाई बस जहां भी जाओ ना वहां जैसिर राम का नारा लो भाई दिन अच्छा जाता यह स्टेशन यार अंदर से यह क्रोसिंग वाला कितना मस्त दिया है और कुछ अलगी इसको क्रोसिंग है और काफी काफी मस्त लग रहा है एंट्री वाला देखके मैं को अच्छा चा स्टेशन को फेल करतेगा यह तो बाईक बाईक लाने वाला इधर से देखो इधर से चड़ाने वाला यह में भी लगता है ना कुछ जैसर रामकाच कैसो आप लोग वह वह बढ़ी होगे मस्त होगे सुस्त होगे और हमारे वीडियो देख रहोगे तो आज अपन लोग आप लोग को इसलांपूर का रेल्वेश्टेशन दिखाने वाले क्योंकि कल मैंने आप लोग को एक अंगर सराय दिखाया था तो म आप लोग देखी सकते हो तो अभी अपन लोग सबेरे निकलते हैं क्योंकि डिश्टेंस काफी अधा है तो ज्यादा रास्ता विताय करना पड़ेगा इसलिए जल्दी से अपन लोग निकलते हैं बिना खाय पिये जाएंगे तो देखते हैं कितना टाइम लगता जाने में तो निकलते हैं डाइरेक्ट आपको एक अंगर सराय में मिलते हैं तो फाइनली अभी अपन लोग एक अंगर सराय मार्गेट पहुंचे यहां से आपने को वहां देखो बस का स्टॉप पाई दो दो बस आ चुका आगे जाम लग चुका तो अपने को यहां से लिप साड जा है भाई तो अभी तो अपनों लोग जाही रहा है जाम इतना खतरना हो अला कैसे लग जाता है और इतर जगा कम और फिट बस भी देखो ना तो दो दो है और मार्केट देखो अच्छा है खुला-खुला सा मार्केट मस्त लग रहा है बट धूप में गर्मिया भी लग रही अपने को फ़री जाम तूटने वाली है कुछ ही मिद्धा इह लाइक इनदेखो इंदे ने यह लवकुकिट अपने मोडें मोडें तंस यहां पेonna से जाहना छाहता राइड सॉ dewगे इधर तो इधर पडिया खेर लिप्त कर नहयां उगे तो इसलामपूर हो जाता है तो तारा गाड़िया वेहिकल से पास होगी तो जाम तो लगेगी ना और प्लस देखो तरह किसे अबुलेंस आरा भाई इसको तो राफ्ता देना चाहिए भाई बट फिर भी जाम में भाई क्या ही बोल सकते हैं जगा कम है ना इसी कारण से साइड से निकलते हैं भाई जाम यह बस के कारण काफी गंदा वाला जाम ता और फिर यह देखो अपर लोग लिफ साइड आ चुके हैं यहां भी एक बस खड़ा है भाई एक एक नहीं दो-दो आधा रास्ता तो यह बस ही ले लेता है भाई तो बताओ यार मतलब जाम लगे भी आ जगता है यार काखे क्यारा सा लग रहा है मेंको जगा लेकिन कुछ लोग के करना जाम लगना बहुत ही भी आनक हो यह दर तो सामने एक शार देखो पानी वाला भी बीच रोड में खड़ा कर दिया भाई मतलब यह सब जाहिल लोग होते भाई जो एसे खड़ा करते ना पल है यह बाई चलान सिस्टम है सुभाया भी हम लोग माह राजगंज पहुंचे है अपना ममी का नानी है और यहां से इसलामपूर 8 km और है क्योंकि हम लोग 20 और 30 का स्पीट से ही जा रहे हैं इस से जादा स्पीट नहीं जा रहे हैं कि इधर ना बस अबादिका भी करने तरी सब्सक्राव है कंगा मत करना है तो यह साथा जाओ गए तो यह गलत बात है तो इस जादा हो बस करें चुनेए होga अ को हम आता है बाई ये ट्रक वाले को देख रहा हो इतना गंदा वाला भी ओवर्टेक किया बहुत ही गंदा ओवर्टेक भी करता था बाई पतला विल्दम पूरा रोड पे चड़ गिया और फिर साइड में कर लिया हो तो एसा ओवर्टेक नहीं करना चाहिए है तुम्हारे जान तो जाए मंदिर के पीछे में पीछे में तो आगे चलते हैं आगे देखते मार्केट ये है या फिर इसलांपूर का कोई और भी मार्केट है ये देखो यहां पर जाम एक बस के कारण बोलते है ना बस वाले लोग जाम लगाते है ये देख लो बस के कारण ही जाम लगता है भाई तुम लोग कुछ भी बोलो कोई कुछ भी बोले बस के कारण जितना जाम लगता न उतना कहीं जाम नहीं लगता किसी के कारण पलस ये टोटो बस और टोटो दो के कारण सबस्यादा जाम लगता है तोटो जामन किया वहां रोके पैसेंजर लेता है उसको साइड करने कोई अवा सिक्ता होती नहीं है और श्रीय साइड इसलामपूर का इधर कुछ अच्छा स्टेंड है क्या इधर अंदर के साइड में भी होगा बट में को पता नहीं है य सिर्म भगवान कोई एक वीडियो अपना वाइरल करवाद हो बार आगे के साइड देखो ना तो यह स्री बाला जी फास्ट फूट अपने को भूख भी लगिए बट टेफ फास्ट फूट अभी बंद है योगी भूख है ना यहां पर अपन लोग वीडियों के लिए सुब और पलस मॉल भी पीछे साइड था बट उसका वीडियों नहीं बना पाएं मार्केट काफी बड़ा सा है यार मैंको लगा छोटा सा मार्केट होगा लेकिन इस्लामपूर का मार्केट तो काफी है भी और पिर काफी बड़ा है भाई एक अंकल वो बले सामने के साइड वहाँ जैसी राम का नारा लो भाई दिन अच्छा जाता है में को ऐसा मानना इधर मार्केट प्लस मंदिर देखो यह थाना है ना में को बोले तेना इधर एक थाना भी यह इसलामपूर थाना ही है आगे रिल्वे श्टेशन है इसलामपूर का भाई मतलब इतना ज्यादा घूमना पड़ता है इतना अंदर आओ ना उसके बाद रिल्वे श्टेशन प्लस में सोचा था और फिर वही हुआ भाई वह रास्ता इतना साकेट एतना पतला है ना उसके कारण कि जाम लगती है अब पहुच गया हैं वह सामने देखो इसलामपुर स्टेशन वह देख रहा है यह देखो बाई मतलब चड़ने वाला उपर केसा है क्रोसिंग ब्रीज काफी मस्त वाला है अच्छा होगा डिसेंट प्यारा सा होगा इसा लग रहा है और फिर सामने एक साथ देखो न तो इसा ही द अंदर का स्टेशन कितना मस्त होगा बढ़ वो तो देखने के बाद लुद का चलेगा ना स्टेशन कैसाअधो स्टेशन नृ हम ries काफी मस्त लग रहा है और फिर संड़ेखो बाहर चेंख कुछ ऐसा है पीछे कहाने पिने वाला समान यहां पे और यह देखो पारकिंग का एरिया पलस इसलामपूर एंट्री भाई काफी मस्त लग रहा है और एंट्री वाला देखे मैं को बाई अच्छा-च्छा स्टीशन को फेल कर देगा यह तो एंट्री वाला हमारा भिहार सरीफ का भी मेभी एंट्री के साथ ही देखो टाइम कितना और नौ बज के चववन मिन तो काफी सारा है बट मैं आपको ऊपर से जाके दिखाता हूँ कि इतना सारा प्लेटफॉर में यह देखो इसलामपूर स्टेशन लिखा हुआ है पलस यहां सभी अपनों लोग आ सकते थे बट वहाली मेन गेट से अपनों लोग आ हैं एक सकते हूँ वहां पर वह मेन गेट तो भाई यह देखो यह बाइक बाइक लाने वाला इधर से देखो इधर से चढ़ाने वाला यह में भी लगता ना निव बना है बाइक लाने का ऊपर से डायरेक्ट यह फिर जो भी समान उतरता है ना तो कुछ समान को यहां से ओपर लाने वाला यहां से यहां पर यह लान सबसेदी यह खूलेगी देखो माल गाड़ी बरकर्स लोग काम कर रहा है वही समानु उपर लाने वाला तो यह कुछ SACHATION काफ़ी मस्क को लग रहा यह यह पीर रुक हूँ went प्लस ये कौन सा इंजन है एक, दो, तीन, चार, चार पट्री भाई ये क्याची का इंजन है पता नहीं में को क्याची का इंजन है आप लोग कमेंट करके बता ना गाईज प्लस ये देखो, यहाँ पर भी एक चड़ने वाला बना रहा है, जो भी सामान उपर लाएगा नुसका यहाँ भी बन रहा है, प्लस उसका थो भी काम चल रहा है, देख रहे हो, कैसे मेहनत से लोग काम करते हैं, बलकि धूप कितना भी हो, भाई इनका काम काम होता है और फिर ये लोग मेहनत का खाते भी है भाई सोचो इतना धूप में काम करते हैं पलस कहां बैठ की हो काम कर रहा है सोचो रिस्की भी होता है डेंजरस काम भी होता है तो इसलिए इनको पैसा मिलता भाई इनको पैसा ज्यादा मिलना चाहिए क्योंकि मेहनत बहुत करते हैं ये लोग प जो अगर रेले विभाग से देख रहे होगा ना फिलिज यार कमेट कर बताने क्या जी का इन जन है में को पता नहीं चल रहा है और फिर यह भाई अच्छा लग रहा है में को यार तो वो तो प्लेटफॉर नमबर एक था यह दो है यह तीन और फिर वो चार तो अपन लोग न अपना ट्रेन है हाटिया इसलामपूर एक्स्प्रेस नई दिल्ली है थे यहीए दील्ली का जाती है इसको सायद मगद भी जोग बोलते हैं नहीं हाटिया इसलामपूर ही यह सायद दो पहर में एक तो बजी यहाँ से खुलेगी तो तो देखरों सफाई होगी आचुकी यह ट्रेन यहाँ पर लग चुकी है और एक यह दो बजे यह ट्रेन खुलेगी पलस यही कुछा स्टेशन तो में वह काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है पलस यह जो कुछ नय नय समान एड हो रहा है ना इसमें नय नय चीज आती है ना लग यह जिसे बाती है न तो उसको उपर लेकी जाने वाला न अच्छा सा यह चीज ला रहा है यहाँ पर काफ़ी मस्चाद चीज है यार ऐसा ही बिकसित होना चाहिए श्टेशन यार जैसा कि इसलांपूर का स्टेशन बिकसित हो रहा है ना और पलस हमारा बिह कैसा लग रहा है पिलीज कमेंट करके बताना गाइस क्योंकि यह स्टेशन काफ़ी प्यारा सा है काफ़ी अच्छा सा लगता है पलस यहाँ पर देखो ना कि इतना भी धूप आ जाए ना तो यहाँ पर रुकने का जगा भी काफ़ी अच्छा अच्छा सा बना हुआ है जैस इसको अगर कोई जक्सन बोले ना तो इसमें तुह तुह मैं मैं करने वाला बात नहीं होगा यह जक्सन लगता है बड़ आप लोग को बिचार क्या है अप लोग का लगता अपनों प्लोगो का लगता स्टेशन दोनों से क्या लगता है फिलीज कमेंट करके comment बोक्स में इसलिए यहां से थोड़ा सा लेट से ही खुलती है तो बस यही कुछ अस्टेशन में को यह वाली काफिय ज़्याद अच्छी लगी पलस यह स्टेशन में जो भी और बन रहा है न एड हो रहा है न वो भी में को काफिय अच्छा लग रहा है तो अप लोगो कैसा लग रहा है फिलीज कमेंड बॉक से कमेंड करके जुरू बताना यह स्टेशन अप लोगो कैसा लगा पलस यह स्टेशन इसको बोल सकते है या फिर जक्सन बोल सकते है भी कमेंड करके बताना अलाकि यह जक्सन है, इसलामपूर जक्सन के रूप में ही बोला जाता है, लेकिन रेलेवे स्टेशन ही बोलते हैं, कितना लोग तो रेलेवे स्टेशन को जक्सन बोलते हैं, लेकिन यह जक्सन है गाइज, मैं आपको बता दूए जक्सन है, क्योंकि यहां से बहुत सारी ट्र वाले को भी जक्सन बोला यह तो इसको क्या बोला जाएगा यह आप लोग गेस कर सकते हो और फिर मारल गाड़ी खुल चुकी है स्टेशन पीज एक साइड ओपन हो चुकी है तो अभी अपन लोग सोच रहे हैं यहां से घर नेकले क्लिए क्योंकि अपने को भूब भी काफे लगी है और फिर आप लोगो दिखा भीट पे अउद के लाघ श्टेशन तो कैसा लगा श्टेशन कमेंट करके बताना आप onda अपन लोग से चैनल पर साथ चैनल को सब्सक्राइब करना जितथा हो सेको ब्लस न क्यूं। इसलिए उस बोल रहा हूं यह डेक हो आप लोग लालबती दिख रहा इधर ये लालबती जला हुआ है ना इसलिए कोई ट्रेन नहीं आएगी प्लस फाटा कोपेन है तो कोई ट्रेन आने की संका भी नहीं है तो इसी कारण से अपनों यही से क्रोस करते हैं प्लस मालगाड़ी आगे जा चुकी है और उधर लालबती उधर भी प्लस अब इसे एक देखो उपर सीड़ी के साइट से आगे हो सही जगा से आया ऐसा ही आना भी चाहिए पट्री के साइट से ना आओ कोई सही होगा क्योंकि जिंदगी बचाओ भाई लाइप में बहुत आगे जाना है तो जिंदगी बचा के चलो प्लस अपना सेफटी बह